ओके फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि किस तरीके से हम upload फाइल की साइज increase कर सकते हैं WordPress में। बेसिकली जब WordPress हमें प्रोवाइड करता है तो डिफॉल्ट हमारे पास 40 MB का होता है। अब 40 MB से ज्यादा फाइल अपनी WordPress की साइट पे upload नहीं कर सकते हो। तो किस तरीके से हम इसको 2 GB या 3 GB या 5 GB तक भी पहुंचा सकते हैं इस साइज को, तो आज की इस वीडियो में पूरा का पूरा प्रोसेस जानने वाले हैं कि किस तरीके से हम WordPress के फाइल upload file size को increase कर सकते हैं। तो चलो चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे एंड वहां पे मैं आप सबको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से ये सारा का सारा प्रोसेस होता है।
साइज़ increase करने के लिए आपको क्या करना है कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपको डैशबोर्ड में आ जाना है एंड डैशबोर्ड में आके यहाँ से आपको मीडिया लाइब्रेरी में आ जाना है और यहाँ पे मैं आप सबको दिखा देता हूँ कि maximum कितना साइज़ WordPress डिफ़ॉल्ट में लेता है एंड वन जी बी तक किस तरीके से हम इसको increase करेंगे। तो यहाँ पे देखो मैं आप सबको जूम करा के दिखा देता हूँ, ओनली फोर्टी एम बी का साइज़ ले रहा है। तो किस तरीके से इसको increase करेंगे वन जी बी या टू जी बी तक हम पहुँचा सकते हैं। तो उसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है कि यहाँ से आपको बैक आ जाना है एंड यहाँ पे आपको अपनी पीसी ओपन कर लेनी है। उसके बाद यहाँ से जहाँ पे आपने अपना जिम्प सर्वर स्टोर किया है या डाउनलोड करके वहाँ पे रखा है, जहाँ पे हमने स्टार्ट में फोल्डर बनाया था, तो उस जगह को आपको एक्सेस करनी है। तो यहाँ पे मैंने आ, ये वाला फोल्डर बनाया था जिम्प के लिए, तो ऐसे मैं इसको ओपन करूँगा। ओपन करके यहाँ पे एच टी डॉक्स के नाम से आपको एक फोल्डर मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको जो प्रोजेक्ट आपने लिया हुआ है, अगर यहाँ पे आपने दो तीन वेबसाइट बनाई हुई है तो यहाँ पे दो तीन वेबसाइट आएंगी, बट हमने एक ही वेबसाइट स्टार्ट में ही एक ही वेबसाइट बनाई है जिसका नाम है MAK Services. जो प्रोजेक्ट हमने ओपन किया था उस टाइम हमने ये MAK Services नाम रखा था अपनी प्रोजेक्ट का, और हमारी वेबसाइट का नाम भी MAK Services है। तो यहाँ पे मैं इसको ओपन कर लूँगा। अगर यहाँ से आपके आइटम हाइड है तो यहाँ से आपको अनहाइड कर लेने हैं, अपनी व्यू में आ जाना है एंड व्यू में आके यहाँ से आपको हिडन आइटम पे क्लिक कर लेना है। अगर आपका ये फोल्डर एक्सेस नहीं हो रहा है तो आप इनको भी जो आइटम्स है उनको अनहाइड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से आपको एच टी एक्सेस का एक फोल्डर ढूंढना है, उसके बाद इसको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। आप नोटपैड में भी इसको ओपन कर सकते हो, आप और भी ऐप्स का यूज़ करके इसको ओपन कर सकते हो। उसके बाद यह हमारे पास मॉड्यूल है, तो यहाँ पे देखो हमारे पास जो ये एंड लिखा है, एंड WordPress ना, तो ये सारा प्रोजेक्ट है, ठीक है। अब इसके बीच में हमें कुछ कोड डालना होगा, तो वो मैंने सेव किया है यहाँ पे अपनी नोट्स में, और ये जो कि है ये कोड मैं आप सबको प्रोवाइड कर लूँगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप ले सकते हो। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पे देखो इसको मैंने सिर्फ ओनली ऑन वन जी बी तक increase किया है। अगर आप चाहे तो आप इसको टू जी बी तक increase कर सकते हो। इसी तरीके से आप इन दोनों को चेंज करोगे तो आपका साइज बढ़ेगा, ठीक है। साथ में ये हमारे पास एग्जीक्यूशन टाइम है, जहाँ पे हम आ, किसी फाइल को रन करते हैं लेट्स सपोज, और वो हमारे पास या कोई चीज़ हम डाउनलोड कर रहे हैं और वो फाइल मतलब ज़्यादा से ज़्यादा 300 सेकंड लेगा। अगर 300 सेकंड बाद वो फाइल upload नहीं हुआ या हमारे पास डाउनलोड नहीं हुआ तो हमारा WordPress हमें एरर दे देगा। तो इस तरीके से हम इस साइज़ को भी increase कर सकते हैं एंड फुट टाइम को भी हम increase कर सकते हैं। तो ये चार चीज़ें हम करेंगे इस वीडियो में। और file size के लिए हमें ये दो चीज़ें जो कि है हमें increase करनी होगी। ये जो पोस्ट साइज है और file size है। आप नंबर वाइज इसको बढ़ा सकते हो। ये मैंने सिर्फ ओनली वन जी बी रखा है, आप इसको टू जी बी भी रख सकते हो, थ्री जी बी भी रख सकते हो, जितना आप चाहे उतना रख सकते हो, ठीक है। तो ऐसे मैं ये सारा कोड कॉपी करूंगा और यहाँ पे देखो एंड के ऊपर, एंड के ऊपर मैं यहाँ पे पेस्ट करूंगा। ये जो एफ मॉड्यूल है ना, तो इसके अंदर मैंने इसको पेस्ट कर लिया। उसके बाद मैं यहाँ से इसको सेव करूंगा और सेव करने के बाद यहाँ से मैं आऊंगा वापस अपनी वेबसाइट पे और यहाँ पे देखो ये अभी है फोर्टी, ठीक है। जैसे ही मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ ना, तो रिफ्रेश करने के बाद वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा जो डेटा हमने दी है। तो यहाँ पे देखो वो वन जी बी तक पहुँच गया। अब अगर मैं चाहता हूँ कि इसको टू जी बी कर लूँ तो वो भी मैं इजीली कर सकता हूँ। तो उसके लिए हमें क्या करना है कि सिंपली, अ, वापस उसी फोल्डर को ओपन कर लेना है एंड ये जो दो साइज है जस्ट लाइक मैं यहाँ पे लिख देता हूँ और यहाँ पे मैंने लिख दिया है ट्वेंटी फोर्टी एट जो कि, अ, टू जी बी के बराबर है। और वन जी बी के लिए हमें क्या करना है कि one thousand twenty four, अ, एम बी हमारे पास वन जी बी होता है। तो ये अलग कंसेप्ट है, इस पे हम बात नहीं करेंगे अभी के लिए, बस इतना ही समझो। अगर आपको कोई चीज़ चाहिए तो आप इंटरनेट पे सर्च कर सकते हो, बट टू जी बी के लिए हमारे पास ये वैल्यू होती है। तो यहाँ से मैं इसको सेव कर लेता हूँ एंड सेव करके आप कंट्रोल एस से इसको सेव कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं आ जाता हूँ वापस और इसको मैं रिफ्रेश करा देता हूँ और रिफ्रेश करने के बाद यहाँ से जैसे ही मैंने किया तो यहाँ पे आप देख सकते हो टू जी बी तक मैंने बढ़ाया। इसी तरीके से आप दस जी बी तक भी बढ़ा सकते हो। सो फ्रेंड, आई होप कि आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दो एंड चैनल पर नहीं हो तो चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर दो। Thanks for watching.